हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे Learning Group चैनल पे। आज है 12 मार्च और 12 मार्च से रिलेटेड जो भी Current Affairs के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर एक क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट भी डिस्कस करेंगे। अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए, टेलीग्राम पे आप इस वीडियो की पीडीएफ ले सकते हैं। वीडियो के लास्ट में हम आपसे क्वेश्चन भी पूछेंगे, आप वीडियो को लास्ट तक देखिए और उस क्वेश्चन का आंसर ज़रूर दीजिए। इस वीडियो को आप एज ए Mock Test भी ले सकते हैं। Current Affairs से रिलेटेड आपको कितनी जानकारी है ये आपको पता चल जाएगा। HPPSC paper -1 में वहाँ पे एक सेक्शन है Current Affairs का, जिसमें Current Affairs से रिलेटेड भी क्वेश्चन जो है आपसे पूछे जाएंगे। Previous year question paper discuss करने के साथ साथ Current Affairs की नॉलेज होना भी बहुत इंपॉर्टेंट है अगर आपको इस पेपर को क्लियर करना है। ये वीडियो आपके लिए बहुत इन्फॉर्मेटिव रहेगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दें। चलिए स्टार्ट करते हैं। हाल ही में उत्तर भारत के पहले सरकारी होम्योपैथिक कॉलेज की स्थापना कहाँ पर होगी? उत्तर भारत का जो पहला होम्योपैथिक कॉलेज होगा उसकी स्थापना होगी कठुआ में, जम्मू कश्मीर के कठुआ में। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन 1 जो है वो करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाल ही में किसे नीदरलैंड के इरास्मस पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है? नीदरलैंड के इरास्मस, इरास्मस पुरस्कार से अमिताभ घोष को सम्मानित किया गया है। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन जो है वो करेक्ट आंसर है। बात कर लेते हैं साथ साथ अदर ऑप्शंस की। तो क्रिस्टीना जिकोवा हाल ही में मिस वर्ल्ड 2023 बनी है। आपको ये नाम याद रखना है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जा सकता है। मिस वर्ल्ड 2023 कौन बनी है? क्रिस्टीना जिकोवा। टाइगर वुड्स जो है ये इन्हें अभी बॉब जोन्स पुरस्कार के लिए चुना गया है। टाइगर वुड्स को बॉब जोन्स पुरस्कार के लिए चुना गया है। इसके साथ साथ ही थर्ड ऑप्शन में आपके पास है रिने, रिकेन यामामोटो। रिकेन यामामोटो ने हाल ही में 2024 प्रित्जकर पुरस्कार जीता है। ये पुरस्कार संबंधित होता है वास्तुकला से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने the conspiracy नामक पुस्तक का अनावरण किया? तो श्रीलंका की पूर्व राष्ट्रपति रही हैं गोटबाया राजपक्षे। गोटबाया राजपक्षे ने the conspiracy नामक पुस्तक का, पुस्तक का अनावरण हाल ही में किया है। ये श्रीलंका की पूर्व राष्ट्रपति हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने असम और किस राज्य को जोड़ने वाली सेला टनल का उद्घाटन किया है? तो सेला टनल जोड़ती है असम और अरुणाचल प्रदेश को। इस टनल का उद्घाटन हाल ही में नरेंद्र मोदी द्वारा किया गया है। बात है अरुणाचल प्रदेश की, तो अरुणाचल प्रदेश से रिलेटेड क्वेश्चन कर लेते हैं। कैपिटल है अरुणाचल प्रदेश की ईटानगर। मुख्यमंत्री हैं अरुणाचल प्रदेश के पेमा खांडू। हैं केवल्या त्रिविक्रम परनायक।
इसके साथ साथ अरुणाचल प्रदेश से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अरुणाचल प्रदेश जो है वो 100 परसेंट घरेलू नल जल कनेक्शन हासिल करने वाला पहला उत्तर पूर्वी राज्य बना है। हाल ही में अरुणाचल प्रदेश के आदि केकिर जो अदरक की किस्म होती है उसे जी जीआई टैग मिला है। अरुणाचल प्रदेश की हस्तनिर्मित कालीन और बांचो शिल्प को भी जीआई टैग मिला है। तो ये भी रिलेटेड क्वेश्चन जो है अरुणाचल प्रदेश से आपने याद रखने हैं। नेक्स्ट है, मोबाइल उत्पादक में दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा देश कौन बना है? तो अब दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा देश मोबाइल उत्पादक में हमारा देश भारत बना है। पहले पहले नंबर पे है चीन और दूसरा जो है हमारा देश भारत बन गया है। भारत से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट, दुनिया का दूसरा बड़ा इस्पात उत्पादक भी भारत बन गया है। इस्पात का दूसरा बड़ा उत्पादक भारत बना है। भारत की पहल, पहली महिला रोबोट बायोमित्र जो है वो अंतरिक्ष में उड़ान भरेगी। हाल ही में भारत के वैज्ञानिकों ने केले के छिलके से इको बूट ड्रेसिंग जो है वो बनाई है। इसे जो है घावों को भरने के लिए यूज किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाल ही में कहाँ महात्मा बुद्ध कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय का शिलान्यास किया गया है? तो हाल ही में कुशीनगर में महात्मा बुद्ध कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय का शिलान्यास किया गया है। ये किया गया है उत्तर प्रदेश सीएम योगी आदित्य आदित्यनाथ द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाल ही में डीआरडीओ ने 500 किलोमीटर रेंज वाली अग्नि फाइव मिसाइल का सफल परीक्षण कहाँ किया है? अग्नि फाइव का जो है सफल परीक्षण डीआरडीओ द्वारा कर लिया गया है। क्या है इसकी रेंज? 500 किलोमीटर रेंज है। इसका परीक्षण जो है वो उड़ीसा के व्हीलर आइलैंड में हुआ। व्हीलर आइलैंड जो है इसका नाम बदल के अब एपीजे अब्दुल कलाम आइलैंड रख दिया गया है। ये भी आपने याद रखना है। उड़ीसा का जो व्हीलर आइलैंड था उसका नाम बदल के एपीजे अब्दुल कलाम आइलैंड रख दिया गया है। अग्नि फाइव मिसाइल के बारे में बताएं तो अग्नि फाइव मिसाइल जो है ये एक land based nuclear capable ICBM missile है। अब आईसीबीएम क्या होती है? आईसीबीएम का मतलब फुल फॉर्म है इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल। तो अग्नि फाइव जो है ये एक land based nuclear capable ICBM missile है, इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल है। और इसका हाल ही में परीक्षण जो है सफल परीक्षण डीआरडीओ द्वारा कर दिया गया है उड़ीसा के व्हीलर आइलैंड में। व्हीलर आइलैंड जो है अब यूज़ नहीं करते हैं नाम, अब एपीजे अब्दुल कलाम आइलैंड इसे कहा जाता है। उड़ीसा के बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट बताएं तो उड़ीसा का जो सिल्वर फिलिग्री है और काई चटनी है उसे जीआई टैग हाल ही में दिया गया है। पहला स्किल इंडिया सेंटर उड़ीसा के सबलपुर में खोला गया है। कैपिटल की बात करें तो उड़ीसा की कैपिटल है भुवनेश्वर, सीएम है नवीन पटनायक और गवर्नर है यहाँ के रघुबर दास। ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आपको ध्यान रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाल ही में किस राज्य सरकार ने परिवारों के उत्थान के लिए नीगल नालामा योजना शुरू की है? नीगल नालामा योजना ये हाल ही में तमिलनाडु द्वारा शुरू की गई है। तमिलनाडु सरकार ने नीगल नालामा योजना जो है वो शुरू की है। कैपिटल है तमिलनाडु की चेन्नई, सीएम है तमिलनाडु के एम के स्टालिन और गवर्नर हैं आर एन रवि, रविंद्र नारायण रवि जो हैं ये तमिलनाडु के गवर्नर हैं। अब बारी आती है इस वीडियो के क्वेश्चन की, जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। क्वेश्चन है आज की वीडियो का, हाल ही में आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में कौन सा देश शीर्ष पर पहुंचा है? आपके पास फोर ऑप्शन दिए हैं और आपने इसका आंसर जो है कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना है। आई होप वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी। Thanks for watching.